भैया, देशपांडे चाचा के घर का मॉडल तैयार हो गया?
हाँ, कल रात में ही मैंने पूरा किया वो।
फिर ये कौन सा नया काम है?
हमारा जो खेत है ना, वहाँ एक छोटा सा घर बनाना है सुनील चाचा के लिए। यानी दो कमरे, एक छोटा सा बरामदा और आगे पीछे खूब सारी खुली जगह। हाँ, और एक हमारा मोती कुत्ता है ना, उसके लिए देखो एक छोटा सा घर, ये गाय की गौशाला। हाँ, यहाँ जो खुली जगह है ना, यहाँ फर्श बनानी है हमें।
फिर आंगन में बहुत सारे फर्श लगेंगे, है ना?
हाँ, लगेंगे, सही हो, बहुत सारे फर्श लगेंगे, लेकिन कितने, उसका अंदाजा लगाना पड़ेगा हमें। अब बताओ कि हमारे अहाते को तार कितनी लगेगी, इसका हिसाब कैसे किया?
जिस जगह के आजू बाजू हमें अहाता बनाना है, हमें उस जगह की परिमिति निकालनी होगी, मतलब सभी बाजुओं का जोड़। अगर हमें एक अहाता बनाना है तो जितनी परिमिति है उतनी ही तार लगेगी। अगर हम दोहरा अहाता बनाना चाहते हैं तो एक अहाता बनाने में जितनी तार लगी है उससे दुगुनी तार लगेगी।
बराबर, एकाध जगह के आसपास कितनी तार लगेगी ये परिमिति निकाल के तय करते हैं और एकाध जगह क्षेत्र पूर्णतया ढकने के लिए कितने फर्श की जरूरत पड़ेगी ये गिनने के लिए उस जगह का क्षेत्रफल निकालते हैं। परिमाप यानी बंद जगह का बाहरी हिस्सा और उस बंद जगह का अंदर का भाग अगर हमें नापना है तो वो नापेंगे क्षेत्रफल निकालकर।
इसका मतलब है हमें आंगन का क्षेत्रफल निकालना होगा।
बहुत खूब।
क्या क्षेत्रफल भी परिमिति जैसे निकालते हैं?
नहीं नहीं नहीं, क्षेत्रफल निकालने की पद्धति अलग है। हम ऐसा करेंगे, ये देखो, आंगन का ही उदाहरण लेंगे। ये देखो, मॉडल में आंगन का ये गत्ता मैंने यहां रखा। अभी इन छोटे टुकड़ों से यानी उसके ऊपर डालने वाले फर्श से गत्ता पूरा ढक देंगे। एक छोटा टुकड़ा यानी एक फर्श, समझेंगे। अभी मुझे बताओ इस टुकड़े का आकार कैसा है?
चौरस मतलब सभी बाजुएं एक समान।
मुझे बताओ कितने टुकड़े लगे?
सोलह टुकड़े यानी आंगन का क्षेत्रफल सोलह चौरस इतना है।
शाबाश।
मोती के घर के फर्श गिने?
शाबाश।
चार फर्श के टुकड़े यानी मोती के घर का क्षेत्रफल है चार चौरस।
अब मुझे बताओ गौशाला का क्षेत्रफल कितना है?
छह फर्श के टुकड़े।
बराबर।
भैया, मैं इस आँगन का क्षेत्रफल फिर से निकालूं इन लाल टुकड़ों से?
चलेगा, करके देखो।
अरे, मुझे तो सिर्फ़ नौ ही टुकड़े लगे। उसी आँगन का क्षेत्रफल इन टुकड़ों का इस्तेमाल करके नौ चौरस कैसे आया?
देखेंगे। <laughs> दोनों चौरस समान है क्या, इसे पहले देख लो।
नहीं, लाल चौरस पीले चौरस से बड़ा है।
बराबर है। कौन से भी पृष्ठभाग का मापन करना है तो एक ही प्रमाण आजमाते हैं। जैसे अंतर नापने के लिए सेंटीमीटर तथा मीटर, हमने परिमिति सेंटीमीटर में नापी थी। ध्यान में आई बात?
हाँ।
वैसे ही क्षेत्रफल चौरस सेंटीमीटर में नापते हैं, यानी एक ये चौरस का टुकड़ा, इसकी लंबाई एक सेंटीमीटर है, यानी सभी बाजुओं की लंबाई एक सेंटीमीटर होने वाली है। ये एक बाजू एक सेंटीमीटर, ये एक बाजू एक सेंटीमीटर, ये एक बाजू एक सेंटीमीटर और ये एक बाजू एक सेंटीमीटर, बराबर। अभी ये एक टुकड़ा जितनी जगह घेरती है उसका क्षेत्रफल यानी एक चौरस सेंटीमीटर।
ये पीला टुकड़ा अन्य टुकड़ों से छोटा है। तुम्हारे बटन के इतना छोटा है। इसका मतलब है आँगन का क्षेत्रफल निकालने के लिए अगर हमने ऐसे पीले टुकड़ों का इस्तेमाल किया तो हमें ज़्यादा टुकड़ों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, है ना?
वैसे नहीं, ये देखो, हर बार ऐसे ही टुकड़ों का इस्तेमाल करना चाहिए, ऐसे नहीं होता। हमने अभी कितनी जगहों का क्षेत्रफल निकाला, ये एक बार फिर से देखेंगे।
आँगन का क्षेत्रफल 16 चौरस, चार आड़े और चार खड़े चौरस टुकड़े। मोती के घर का क्षेत्रफल चार चौरस, दो खड़े और दो आड़े और गौशाला का क्षेत्रफल छह चौरस, तीन खड़े और दो आड़े।
ये सभी अंक देख के कुछ ध्यान में आ रहा है? सोलह चार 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 दो दो छः दो तीन।
अरे ये तो गिनती है है ना? चार चौके सोलह, दो दूनी चार, तीन दूनी छह, दोनों बाजुओं का गुणनफल।
हाँ, बहुत खूब, अच्छा पहचाना। ये देखो, किसी भी चतुर्भुज के पृष्ठभाग का क्षेत्रफल निकालना हो तो लंबाई और चौड़ाई नापकर उनका गुणफलन निकालना है, तब उस पृष्ठभाग का क्षेत्रफल मिलता है।
मैं इसे पट्टी से नाप कर देखती हूँ। ये बाजू है 10 सेंटीमीटर और क्योंकि ये चौरस है इसलिए ये बाजू भी 10 सेंटीमीटर। 10 गुना 10 मतलब 100, इसका अर्थ है 100 चौरस सेंटीमीटर। ये हो गया क्षेत्रफल।
बहुत खूब। अभी मुझे बताओ, हमारे मोती कुत्ते के घर का क्षेत्रफल कितना है
हम्म, पाँच सेंटीमीटर, पाँच गुना पाँच पच्चीस, यानी पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर।
और गौशाला का क्षेत्रफल?
आठ सेंटीमीटर लंबाई, पाँच सेंटीमीटर चौड़ाई, यानी आठ गुना पाँच बराबर चालीस।
देखा तुमने? अगर गुणफलन आता है तो क्षेत्रफल निकालने के लिए चौरस टुकड़े लगेंगे ही नहीं, यानी नाप पट्टी लेनी है और लंबाई चौड़ाई नाप कर उनका गुणफलन निकाला तो क्षेत्रफल मिलता है। बताओ इस पृष्ठभाग का क्षेत्रफल कितना है?
इसकी लंबाई है दस सेंटीमीटर और चौड़ाई है आठ सेंटीमीटर, यानी इसका क्षेत्रफल हो गया अस्सी सेंटीमीटर।
तो हमारे पास ऐसे बहुत चौरस टुकड़े होते तो कितने लगते?
अस्सी!
बहुत खूब।
भैया, उस टुकड़े का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? वो तो चौरस नहीं दिखता।
आसान है, ये देखो, अगर चौकोन बड़ा है तो दो चौकोन तथा चतुष्कोण में उसके भाग करेंगे तथा आयत में भी भाग कर सकते हैं। ये एक आयत, ये दूसरा आयत, ये तीसरा आयत। दो छोटे भागों का क्षेत्रफल निकालकर उसे जोड़े तो बड़े भाग का क्षेत्रफल हमें मिलता है। इस टुकड़े का क्षेत्रफल कितना है?
ये एक आयत, ये दूसरा आयत और ये तीसरा आयत। पहले की लंबाई पाँच सेंटीमीटर, चौड़ाई तीन सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल हुआ पंद्रह सेंटीमीटर। दूसरे की लंबाई चार सेंटीमीटर, चौड़ाई तीन सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल हुआ बारह सेंटीमीटर। तीसरे की लंबाई दस सेंटीमीटर, चौड़ाई चार सेंटीमीटर, तो क्षेत्रफल हुआ चालीस सेंटीमीटर। सबको जोड़ के सड़सठ सेंटीमीटर।
बहुत खूब।
लेकिन भैया, वास्तव में घर की लंबाई और चौड़ाई तो बहुत ज़्यादा होगी, है ना?
हाँ हाँ, ये देखो, हमने बनाई ये प्रतिकृति, बराबर। इस कारण सभी बाजुएं हमने सेंटीमीटर में नापी। प्रत्यक्ष रूप से घर की तथा बड़ी जगह हो तो लंबाई और चौड़ाई मीटर में नापी जाती है।
मतलब क्षेत्रफल चौरस वर्ग मीटर।
बहुत खूब, बराबर। चलो, भूख लगी है, खाना खाएंगे। हाँ,
चलेगा।
ये हम बाद में करेंगे। हमने क्या सीखा? चौकोन हो तो पृष्ठभाग का क्षेत्रफल सेंटीमीटर तथा चौरस मीटर में नापा जाता है। करके देखिए। आकृति में अलग-अलग आकार दिए हैं। ऐसे आकार कॉपी में आकृति स्वरूप में निकालिए और उनका क्षेत्रफल परिमाण नाप पट्टी से नाप के निकालिए। टेनग्राम पहेली आपको मालूम है। अलग-अलग आकार इन सात आकारों से बनाए हैं। सात आकारों का क्षेत्रफल निकालिए। मैं एक का निकाल के दिखाता हूं। इस त्रिकोण का क्षेत्रफल चार वर्ग एकक है तथा चार चौरस सेंटीमीटर। सात आकार इस्तेमाल करके इस प्रकार वर्ग तैयार कर सकते हैं। ऐसे चौरस तैयार कीजिए, उनका क्षेत्रफल और परिमिति नाप पट्टी इस्तेमाल करके सेंटीमीटर में नापन कीजिए।